भारी बारिश की वज़ा से पहाड भी दरक रहे हैं। पहाडों के तूटने से उत्राखन में चार धाम यात्रा मिश्किलों में पड़ गए हैं। जहाँ पर दो गाडियां पहाड से गिरे पत्थरों की चपेट में आ गए। भारत में मौनसून आते ही ये तस्वीरे सामने आने लगती हैं। आजपस का इलागा पूरी तरह से कड़ गया। अब ये तस्वीर देखिए जिसमें नदी के उपर एक अस्थाईपल बनाने की कोशिश हो रही। लेकिन पानी के बाहब इतना तेज है कि राहत और बचार में लगी एजनसियों की ये कोशिश नाकाम हो जाती है। इतन अगर से 20 किलोटेर दूर असम अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर फ्लैश फ्लट और लेंड स्राइट से भारी तबाही देखने को मिल रही है। ये एक फोर लेंड हाइवे की तस्वीर है जिस पर पत्थर गिरने से ये पूरी तरह से बंद हो गया। अरुणाचल प्रदेश की तरह उत्राखंड में बारिश पहाड़ों के तूटने की वज़बन नहीं है। आपके सामने ये उत्तरकाशी जिले की तस्वीर है जिसका गंगोत्री नैशन हाइवे लेंड स्लाइट की चपेट में आ गया। करीब पांच घंटे तक ये हाइवे पूरी तरह से बंद रहा इस हाथसे में आंद्रप्रदेश के एक तीर स्यात्री की मौत हो गई। उत्राखन में यम्रोत्री धाम के आसपास के इलाके में भारी बारिश हो रही है जिससे आम लोगों के अलावा शद्धालूं को भी मुसीवत का सामना करना पड़ रहा है। अब ये चमोली की तस्वीर देखी जहाँ पर भी भारी बारिश हो रही है मौनसूं की वज़े से चार धाम यात्रा मुश्किल में है। चमोली पुलिस के अनुसार पहला हाथसा बुदवार शाम को हुआ जब बद्रीनात के दर्शन करने आ रहा है यात्रियों के गाली पर अचानक पत्थर गिर गया। इससे गाली में बैठे दोलोग तो बच गया लेकिन गाली चला रहे ड्राइवर ने दम तोड़ दिया। चमोली में ही दूसरा हाथसा गुरुवार दो पहर में हुआ जिसमें यूपी से आए शद्धालेओं की गाली पर पत्थर गिरने से ड्राइवर घायर हो गया। पाड़ों पर बारिश के दोरां पत्थर गिरना आम बात है। इसलिए मौन्सून के मौसम इन इलाकों में चलने वाली गालियां और रहगी इसकी चपेट में आते रहते हैं। उत्राखन के फित्थरागड में भी बारिश से कई मकान शत्यगर्स हो गए। ये देखिए बारिश से किस तरह से घरों में दरार आ गई हैं। पित्थरागड में मकानों के आंगन तूट गए हैं। इलाके की दरजन भर से ज़्यादा सलकें बंद हो गई हैं। उत्राखन के बाद भी हिमाचिर प्रदेश की दस्वीर है जिसके कांगणा में तेज बारिश हो रावा चलने से ये पेड़ गिर गया ये कांगणा का SGM कैमपस है जहाँ पर पुराना पेड़ गिरने से उसकी चपेट में कई गाड़ियां आ गई ये देखिए SGM कैमपस में खड़ी तीन गाड़ियां पेड़ गिरने से बुरी तरह से शतिग्रस हो गए भारत में कोई भी पाहाली राज्य हो वहाँ पर भूसकलन की घटनाय लगातार बढ़ रही है इस तरह के हाथसों में लोग भी बड़ी संख्या में मारे जा रहे हैं पाड़ों पर देजी से पेल काटने का खामयासा मंचून सारा देश भुगतता है आज तक विरो